प्रवाइब दूस्तों मैं हो अमित और फोन डिट्रकें नए वीडियो में आपका स्वागत है और मेरे पास है रियल मी वन लाइट स्मार्टफोन हाँ दूस्तों अगर आप कन्फ्यूज हो रहे हो तो टेकनिकली यह है रियल मी 2 स्मार्टफोन लेकिन अब इसको यूज करके हो गए है दो हफ़ते तो मुझे लगा मैं अपना ओपीनियन अपना एक्सपीरियंस आप लोग के साथ शेयर करूँ यहां पर अगर हम बात करें इस फोन के बारे में तो यह है रियल मी 2 स्मार्टफोन जो लाँच किया है इंडिया के अंदर 9000 के प्राइस पॉइंट के ऊपर और यहां पर आपको मिल जाता है स्नापड्राइगन 450 प्रोजसर और कुछ इंट्रेस्टिंग चीज हैं अगर हम बात करें मेरे experience की तो यहां पर सबसे पहले तो मैं बात करूंगा इंसके नाम को लेकर क्योंकि काफी सारा विवाद हुआ है काफी सारा confusion हुआ है और लोगों का बोलना है कि यार यह रियल मी 2 नहीं है यह वो फोन नहीं है जो हम लोग expect कर रहते हैं यह प्रॉलम इ यहां पर ऐसा नहीं है कि इसका प्रॉजसर बुरा है लेकिन अगर आप Helio P60 के compare में जाएंगे, Helio P60 आपका मिलता है OPPO F9 में, OPPO F9 Pro या फिर OPPO F7 या फिर कुछ superior phones में इसकी pricing है 200,000 के उपर, लेकिन Realme 1 ने उस phone को launch किया था सिर्फ 9,000 के price point पे, अब अगर वो लोग न अब यहां पर दो अपडेट से दोस्तों, यहां पर मैं आपके लिए कुछ इंटर्सिंग सप्राइज लेकिया हूं इस वीडियो के अंदर, हलांकि पिछले वीडियो में हमने आपको अल्री अनॉंस किया था हम कर रहे है चार स्मार्टफोन को गीववे, इस वीडियो के अ एक एरिया कि जहां पर मैं ज्यादा संतुष्ट नहीं हूँ, ऐसा निया है कि इस फोन के अंदर कोई OS का प्रॉब्लम है, यहां पर आपको मिल जाता है Android 8, जो रन हो रहा है उसके उपर Color OS के उपर, जो है OPPO का खुद का एक UI, लेकिन अगर आपको ध्यान है Realme 1 के बाद, O OPPO और Realme एक separate entity हो चुके हैं, तो मैं clearly wait कर रहा हूं कि यह लोग यह announcement कर दे कि हम इसके अंदर Color OS भी निकाल देंगे, क्योंकि मुझे कोई ज्यादा प्रॉलम नहीं, लेकिन जब एक नया UI आता है, तो आपको वो सारे चीजों को समझने में टाइम लगेगा, और उन सब ची Android देंगे, तो आप लोग का क्या नजरिया रहेगा, आप लोग क्या feedback रहेगा, आप comment section ने बताना मत भूलना, यहाँ पर Color OS में सबसे important बड़ी बात इक बता दूं, तो यहाँ पर वैसे अभी तो फिल्डाल मुझे ग नया software update भी आ गया है, और यहाँ पर यह बोल रहा है कि optimized photographing effect, improved network compatibility, fixes the automatically tap issue on the touch screen, improves the system stability, यह recent update आया है, हालनकि अगर हम बात करें Color OS की, तो यहाँ पर कोई battery stats ही नहीं मिलते है, अगर आप अलग सी app install करेंगे, तो आपको data मिल जाएगा, लेकिन कोई भी Android phone के अदर आपको battery stats मिल जाते हैं, और वो Color OS के नहीं चुपा दिया जाते है, I don't know why, क्योंकि यहाँ पर battery तो काफी ही बढ़िया है, वैसे छोटे मोटे options निकाल दिया है, जैसे कि आगर आप चाहते हो इस phone को reboot करना, तो आप long press करोगे power button को, और यहाँ पर आपको reboot option नहीं मिलेगा, आपको मिलेगा सिफ power off, emergency or cancel, यह थोड़ा सा tricky है, मतलब क्या मिल जा लेकिन अगर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर Snapdragon 625 अपका निकला था 2016 में, यह है 2018, अल्मुस्ट धाईस साल या फिर अल्मुस्ट तीन साल अभी कुछ में, तीन मेने के अंदर हो जाएंगे, और वही पर अगर हम बात करें Snapdragon 450 की, तो वह launch हो था पिछले साल mid-year, करीब जून या जुलाई में launch हो था, तो अल्मुस्ट साल के बाद 450 प्रोजेसर आया था, जो 625 के बाद में आया है, अब इसका benefit यह है कि दोनों फोन के अंदर आपको similar technology मिल जाती है, और यहाँ पर जो Snapdragon 450 वो support करता है dual camera technology और foster LTE connectivity, अगर आपके पास LTE support आ गया है, आपकी फोन म सपोर्ट नहीं करता है, मेरा यह कहना है कि 450 जो है, इतना भी कोई बुरा नहीं है, वो बात में आया है, numbering एक अलग लेवल की होती है, तो आप इससे कोई प्रॉलम नहीं हो सकता है, अगर आप फोन के अंदर गेम्स खेलोगे तो कोई प्रॉलम जनरली होना नहीं होना नही है, क्योंकि इस फोन के अंदर आपको मिल जाता है, 9000 का प्राइस, रियल्मी 1 का भी प्राइस है, 9000 रुपेस का लेकिन अच्छी बात यह है कि रियल्मी ने 9000 का जो मॉडल था, उसको डिस कंटिन्यू कर दिया है, और अब यही फोन है जो आपको मिल जाएगा, रियल्मी क कोचिश की कि उसके अंदर जो भी प्रॉलम लगे, वो इसके अंदर फिक्स कर दिया है, लेकिन लोगों की नजरिया थोड़ा सा चेंज हो गया, और अगर हम बात करें, क्यामरा की तो क्यामरा की कोई बुरानी है, इसके अंदर तो इनका खुदका ओपो का ही टेक्नलोजी ह जिसे आपको बहुती बड़िया सेल्फी मिल जाती है, अगर आपको बहुती अच्छी बैटरी चाहिए, और बहुत अच्छे चामरा की खींचने हैं, अगर हम बात करें दूसरे चीजों की तो और अच्छा फोन है, नवजा की प्राइस पॉंट के उपर, जो मैं इसको इस वीडियो के अंदर मैं कर रहा हूं, तीन और नए फोन का गिववे, और गिववे बहुती सिंपल है क्योंकि इस फोन का नाम है, रियल मी 2 या फिर वन लाइट, जो भी हमारी इच्छा है, ऑफिशली तो रियल मी 2 है, तो इस वीडियो के अंदर हम कर रहे हैं, तीन स्मा या फिर फिंगर्प्रिंट टेक्नोलजी या फिर ब्यूटिफल डिजाइन, इस वीडियो को हर जग आपके फेवरेट सोचल नेटवर्क पे शेर कीजिए, और मैं रैंडम कॉमेंट पिकर यूज करकर किसी भी तीन यूजर का विननर अनॉंसमेंट कर दोंगा इस महीने की इतना साही दोस्तों ये था मेरा शॉर्ट टर्म लॉंग तो नहीं कि अभी तो सिर्फ कुछ ही हफ्ते हुए है इस फोन को लांच होकर मेरा उपीनिन इस फोन को लेकर हालां कि इसका एक अप्ग्रेड आ रहा है जो सकता है 15,000 से बीज़ा के प्राइस पॉन के अंदर जो है श्टॉक एंडरोइड आना चाहिए या आप हैपी है कलर ओएस से बस इतना साही दोस्तों ये था मेरा ओपिनियन रियल मी टू या फिर रियल मी लाइट वन लाइट के बारे में मैं हूँ अमें तौर मैं मिलता आपको हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाइ!